आध्यात्म के मार्ग पर चलते हुए एक बहुत सुन्दर धार्णा है समर्पन भाव जिस्टे हमारा प्यार होता है हम उसको अपना संपूर्ण समर्पन कर देते हैं संसार में भी समर्पित भाव से गीने के लिए बहुत ज्यान के आवश्चक्ता होती है और जो समर्पित भाव से कारिये करते हैं वो बहुत उत्तरदाइक तो संभाल लेते हैं निरंतर आगे बढ़ते जाते हैं इस वरिये मार्पत जब हमने भगवान को जान लिया जब हमें उसका संपूर्ण ज्यान प्राप्त हो गया प्यार के सागर का प्यार भरपूर कर दिया हमको ऐसे प्यार में हम सर्वस्व समर्पित हो जाएं जो तुम्हारी आग्या हमने कहा था भगवान को ए प्रभू जब आप इस धरा पर आएंगे तो हम आप केवल आपकी ही सुनेंगे आपकी ही मानेंगे मनुस्यों की सुनते मानते तो युगों से आए अब जब भगवान हमारे सम्मुक है उसने परमसिक सक बन कर संपूर ज्यान दे दिया है तो अब हमारे मन से यही निकले जैसा तुम कहो हम उसकी आग्याओं पर चलते हैं वो हमारे लिए जिम्मेदार रहते हैं हमें उनकी सक्तियों में संपूर विश्वास हो जाना चाहिए हम उन्हें संपूर रुप से जान पे चलें भगवान के पास आगए उसने हमारी जिम्मेदारी ले ली सोच ले वो हमारी जिम्मेदारी कितनी सफलता पूर्वक निभाएगा वो हमें किस तरह निश्चिंत कर देगा अगर भगवान को समर्पित हो कर भी मन में चिंताएं रहती हैं क्या होगा कहीं ऐसा ना हो जाए तो हम बाबा को पहचानते नहीं है तो आईए संपूर्ण समर्पन कर दें सब कुछ तेरा मेरी बुद्धी भी तेरी और मन भी तेरा मेरा हर करम भी तुम्हारे लिए इन तेंचे जोग पर विशेष ध्यान देंगे बुद्धी समर्पित मेरी बुद्धी तो ऐसा कहती है बाबा तो ऐसा कह रहे हैं ये नहीं जब हमें पता है कहने वाला स्वयम भगवान है तो मेरी गुद्धी ऐसी कहती है ये प्रस्न कां से उठ गया मेरा मन तो ऐसे चलता है नहीं मन भी वैसे ही चले जैसे प्रभू की अग्या है और बहुत सुन्दर बात है हम अपने हर कर्म को बाबा के लिए करें अब मेरा हर कर्म तुम्हारे लिए है जैसे एक व्यक्ति के सब कर्म उसके परिवार के लिए होते हैं एक अच्छे अधिकारी के लिए उसका हर कर्म अपने मालिक के लिए होता है ऐसे ही हम भी समर्पित हो जाएं मेरा हर कर्म तुम्हारे लिए बिल्कुल अननदित हो जाएं हम भगवान के लिए काडिये कर रहे हैं हम उसकी सेवा में हैं चलें तो भी उसके लिए देखें तो भी उसके लिए और उसको ही सुनें तो भी उसको ही, प्यार करें तो भी उसको ही, सब कुछ तुम्हारे लिए, इसमें हमें परमानंद की अनुभूती होगी, तो आज सारा दिन हम समर्पन भाव अपनाएं, बाबा से बात करते रहें बाबा, मेरा सब कुछ तेरा, ये मेरा घर, ये मेरा बिजनर दुकान, ये सब तेरा, ये मेरा परिवार, बच्चे, बती, पत्नी, सब तेरे, बहुत मजाएगा, मैं भी तेरा, तो बाबा उपर से अवाज देगा, बच्चे, मैं भी तुम्हारा, और मेरा सब कुछ भी तुम्हारा, और मन परमानंद से भर्पूर हो जाएगा, एक बहुत अच्छी प्रैक्टिस साथ में करेंगे, तन दे दिया बाबा को, जैसे हम तन दे रहे हैं बाबा को, लो बाबा मेरा ये तन रूपी वस्त्र, और बच गई मैं निराकार आत्मा, बहुत, केवल आत्मा, और कुछ भी नहीं, तो आज सारा दिन, इस तरहे निराकार इस्थिती में, इस्थित होने की प्रैक्टिस करेंगे, हर गंटे में कम से कम एक बार, और सब कुछ तेरा, ये गुड़ फिलिंग रखेंगे, तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स, ओम च्छान्ति.